Good morning dear students. देखिए हम डिस्कस कर रहे हैं आइसोमेरिज्म को, और आज हमारा आइसोमेरिज्म पर थर्ड नंबर का लेक्चर है। और हमने आज अब तक डिस्कस कर लिया है आइसोमेरिज्म किसे कहते हैं, टाइप्स ऑफ आइसोमेरिज्म। और अब हमारा चल रहा है स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म यानी संरचनात्मक समावयवता। उसी का हमारा आज टॉपिक है POSITION ISOMERISM, यानी कि POSITION ISOMERISM किसे कहते हैं। Myself doctor Tejpal Singh, assistant professor in Patliputra university Patna. तो बच्चों नाम से ही आपको पता लग रहा है कि ऐसे कंपाउंड्स जिनका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या रहे, same, but have different positions of the atoms within a molecules. यानी किसी एटम्स में, सॉरी किसी मॉलिक्यूल्स में जो एटम्स हैं उनकी पोजीशन क्या है, अलग अलग रहे, उस टाइप के आइसोमर्स कहलाते हैं POSITION आइसोमर्स। अब पोजीशन में क्या अलग हो सकता है, फंक्शनल ग्रुप अलग हो सकता है, मल्टीपल बॉन्ड्स अलग हो सकते हैं, जैसे carbon carbon double bond, carbon carbon triple bond, और कोई साइड ग्रुप यानी कि सबस्टिट्यूट्स अलग हो सकते हैं। तो उसी बेस पर आएगा हमारा POSITION ISOMERISM. देखिए डेफिनेशन देखते हैं। The compounds, the compounds which have, which have same molecular formula, which have same molecular formula but differ in the position of, in the position of, देखिए पोजीशन किस बेस पर, function group, in the position of functional group, comma carbon carbon multiple bond, multiple bond, और हम कह सकते हैं और सब्स्टिट्यूएंट्स, और सब्स्टिट्यूएंट्स। इनकी पोजीशन कब डिफरेंट हो, जब फंक्शनल ग्रुप, डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड या सब्स्टिट्यूएंट्स क्या हो, अलग अलग हो, या सब्स्टिट्यूट क्या हो, अलग अलग हो, या substituents group is called POSITION isomers, POSITION isomers and the phenomenon and the phenomenon is termed as is termed as POSITION ISOMERISM, POSITION ISOMERISM बच्चों देखो, मतलब हमारा स्ट्रक्चर किस बेस पर अलग होगा अब, पोजीशन के बेस पर, एटम्स की पोजीशन के बेस पर। अब हमने पहले लिया फंक्शनल ग्रुप, तो एग्जांपल पर ले लेते हैं। देखिए यानी कि पोजीशन किसकी अलग है, फंक्शनल ग्रुप की। देखिए जैसे for example C three S seven O H, देखिए थ्री मेंबर का अल्कोहल है और हम देखते हैं कितने टाइप्स के पोजीशन आइसोमर्स ये एग्जिबिट करेगा। देखिए C H three C H two C H two O H बच्चों देखो, और क्या हो सकता है, देखिए C H three C H C H three देखिए ओ एच, देखिए ओ एच, इसको कहते हैं प्राइमरी अल्कोहल। प्राइमरी दिखाते हैं वन डिग्री से, प्राइमरी अल्कोहल। देखिए ये क्या हमारा सेकेंडरी अल्कोहल, देखिए अल्कोहल। अगर नाम की बात करते हैं तो देखिए आएगा ये हमारा प्रोपेन, प्रोपेन वन ऑल, इसका नाम क्या है बच्चों, प्रोपेन टू ऑल। देखिए प्रोपेन टू ऑल। कंपाउंड का मोल का फॉर्मूला क्या है, देखिए C three S seven O H, but have different position किसकी, ओ एच की। देखिए ओ एच यहाँ क्या है, फर्स्ट पोजीशन पे है, और यहाँ ओ एच क्या है, देखिए सेकंड पोजीशन पे है। ये वन पोजीशन पे है और यहाँ क्या है, सेकंड पोजीशन पे है, यानी कि प्रोपेनॉल वन और प्रोपेनॉल टू। तो दिस शो क्या, टू पोजीशन आइसोमर्स। और किस बेस पे, जब क्या है फंक्शनल ग्रुप की पोजीशन अलग अलग है। अब अगला देखते हैं कार्बन कार्बन मल्टीपल बॉन्ड का कोई एग्जांपल। देखिए बहुत ही सिंपल एग्जांपल ले रहे हैं हम, कार्बन कार्बन एक डबल बॉन्ड के लेते हैं, एक ट्रिपल बॉन्ड से समझते हैं। देखिए सी फोर एच एट, देखिए ये क्या है हमारा एल्कीन, एल्कीन यानी कि C N H two N. देखिए अब देखते हैं देखिए C H three C H double bond C H single bond C H से देखिए, और देखते हैं क्या हो सकता है। देखिए C H two double bond C H single bond C H और सी एच सी। देखिए अब पोजीशन किसका लगा, डबल बॉन्ड की। ये डबल बॉन्ड क्या है, टू पोजीशन में। देखिए one two three four, one two three four, देखिए फोर मेंबर का है। तो क्या है देखिए ब्यूट टू इन, तो ये क्या बच्चों ब्यूट वन इन। देखिए तो किसकी पोजीशन अलग है, डबल बॉन्ड की। ये डबल बॉन्ड वन पोजीशन पर है, ये डबल बॉन्ड टू पोजीशन पर है। तो क्या अलग है डबल बॉन्ड की position, and this is called position isomers. तो कितने आइसोमर्स हैं इसके सी फोर एच एट के, टू, टू POSITION ISOMERISM. और ट्रिपल बॉन्ड देख लेते हैं बच्चों, देखिए ट्रिपल बॉन्ड वाला का एग्जाम्पल देख लेते हैं। देखिए सी फोर एच सिक्स, ये क्या है, एल्काइन। एल्काइन देखिए हमने कहा भी C N H two N minus two, देखिए सी फोर एच सिक्स। तो एल्काइन देखते हैं बच्चों, फोर मेंबर, मेंबर का है, देखिए C H three C H two C triple bond C H देखिए, और C H three C triple bond C C H देखिए। अब किसी पोजीशन अलग है ट्रिपल बॉन्ड की, और इससे पहले हमने क्या देखा था, डबल बॉन्ड की, डबल बॉन्ड की पोजीशन। ये क्या हो जाएगा बच्चे देखो वन टू थ्री फोर, यानी क्या है देखिए ब्यूट वन आइन देखिए बच्चों, और ये क्या है ब्यूट टू आइन देखिए, ठीक है, सीधे पोजीशन अलग है। तो ये कितने आइसोमर्स शो करता है, टू, कौन से टू POSITION ISOMERISM देखिए, टू POSITION ISOMERISM देखिए, टू POSITION ISOMERISM. ये हमने देखा किसका, डबल बॉन्ड का, यानी डबल बॉन्ड के केस में क्या है, जब पोजीशन अलग अलग है। और एग्जांपल देख लेते हैं, हम देख लेते हैं कुछ एग्जांपल सब्स्टिट्यूएंट्स ग्रुप के, यानी कि जब सब्स्टिट्यूएंट ग्रुप अलग अलग हैं तो किस टाइप से ये POSITION आइसोमर शो करता है। देखिए सिंपल एग्जांपल से समझते हैं। C two H four C L two बच्चों देखो C two H four C L two बनाते देखिए, सी सी दो कार्बन का है देखो, एक बार बना लेते हैं सी, देखिए दो कार्बन का, देखिए एच एच एच, और बच्चों देखो एच सी एल यहाँ लगा दिया, सी एल इधर लगा दिया देखिए, इसके क्या करेंगे हम सी एल इधर एक सी एल इधर लगा देखिए, बाकी एच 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 देखिए सेम है सब। तो आप देखेंगे इसमें देखिए जो ये वाला आइसोमर्स हमारा, इसमें सी एल क्या है, एक ही कार्बन पे है दोनों, और इसमें सी एल क्या है, एक इस कार्बन पर एक इस कार्बन पर। तो किसकी पोजीशन हुई है, सब्स्टिट्यूएंट्स की, क्या है अलग, सब्स्टिट्यूएंट्स की पोजीशन अलग है। तो किस टाइप का आइसोमर्स है ये, POSITION ISOMERISM. नेम की बात करते हैं बच्चे देखो, तो वन वन डाइक्लोरो दो मेंबर का एथेन बच्चों। और ये क्या हो जाएगा देखो, वन टू डाइक्लोरो एथेन बच्चों, देखो एथेन। तो वन ही पोजीशन देखो, ये वन वन पोजीशन, ये वन टू पोजीशन। तो कितने आइसोमर्स बने इसके? Two isomers, two position isomers. एक देख लेते हैं बच्चों सिंपल एरोमेटिक कंपाउंड्स में, एरोमेटिक्स कंपाउंड्स में <clears throat> देखिए जैसे C six H four C L two aromatic compound में जस्ट इसी टाइप का है। एरोमेटिक कंपाउंड क्या है? बेंजीन की रिंग है, देखिए देखिए सी एल सी एल एक हो सकता है आइसोमर, देखिए सी एल सी एल दो हो सकते हैं, देखिए दूसरी पोजीशन पर देखिए सी एल सी एल, देखिए ये कहने का मतलब यह है जो एलिफेटिक कंपाउंड थे तो टू आइसोमर्स थे, लेकिन जब एरोमेटिक कंपाउंड में कितने आइसोमर्स हो गए? तीन आइसोमर्स हो गए बच्चों। तो कितने शो करता है ये? Three POSITION isomers. नेम बात करें देखिए वन टू डाइक्लोरोबेंजीन, डाइक्लोरोबेंजीन बच्चों इसके इसको बोलते हैं ऑर्थो भी, क्या बोलते हैं? ऑर्थो डाइक्लोरो बेंजीन, देखो ऑर्थो डाइक्लोरो बेंजीन कि क्या अगर वन टू पोजीशन क्या कहलाती है? ऑर्थो पोजीशन, ये वन पर और ये टू पर, वन टू डाइक्लोरो बेंजीन या ऑर्थो डाइक्लोरो बेंजीन। और बच्चों ये क्या था देखो वन थ्री पोजीशन पर, तो वन थ्री डाइक्लोरो बेंजीन देखिए, ये आप क्या बोलते हैं इसको मेटा डाइक्लोरो बेंजीन, देखिए मेटा डाइक्लोरो बेंजीन, देखिए अगर वन थ्री पोजीशन कहलाती है मेटा, ये बच्चों चार पर देखिए वन टू थ्री फोर, यानी कि वन फोर डाइक्लोरो बेंजीन, इसको हम बोलते हैं para, para position, para dichloro benzene बच्चों। देखिए यानी कि बेंजीन की one two position ortho, one three position meta और वन फोर पोजीशन पैरा, यानी कि इस केस में ये थ्री पोजीशन आइसोमर्स को शो करता है जब ये क्या है एरोमेटिक में है। लेकिन हमने एलिफेटिक में क्या देखा था? टू था बच्चों। तो आज हमने कवर किया है POSITION ISOMERISM. अब नेक्स्ट लेक्चर में हम अलग टाइप के जो स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म है उनको डिस्कस करेंगे। Thank you.